Last video में हमारा क्वेश्चन ऑफ the day था कि हाल ही में इनमें से किस क्रिकेटर ने क्रिकेट के सारे फॉर्म से रिटायरमेंट अनाउंस किया है और इसका सही आंसर है Harbhajan Singh. So hello friends, मेरा नाम है Nihal Sagar और आपका स्वागत है 27 और 28 दिसंबर 2021 के top 10 current affairs of the day में। तो पहले 27 दिसंबर के Current Affairs से चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, इंडिया को हराकर बांग्लादेश ने South Asian Football Federation under 19 women's championship को जीत लिया है। शाहिदा अख्तर रिपा को most valuable player of the game का अवार्ड मिला है। बांग्लादेश की बात करें तो कैपिटल है ढाका, प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना और करेंसी टका चलती है यहाँ। Number 2, environmentalist doctor Anil Prakash Joshi, Earthshot prize winner Vidyut Mohan और एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट रिधिमा पांडे को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। ये अवार्ड हार्मनी फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है और इसे पीस, इक्वालिटी और सोशल जस्टिस को प्रमोट करने वाले इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनाइजेशंस को दिया जाता है। Number 3, Indian origin Narendran Jody Kollapen को साउथ अफ्रीका की हाईएस्ट जुडिशियल बेंच में अपॉइंट किया गया है। इससे पहले इन्होंने South African law reform commission के चेयरमैन का भी पद संभाला था। साउथ अफ्रीका की बात करें तो कैपिटल है केप टाउन, प्रेटोरिया और ब्लोमफोंटेन। प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा और करेंसी रैंड चलती है यहाँ। नंबर 4, इंडिया के former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji की बर्थ एनिवर्सरी के दिन यानी 25 दिसंबर को हर साल गुड गवर्नेंस डे ऑब्जर्व किया जाता है। इसे पहली बार ईयर 2014 में ऑब्जर्व किया गया था। नंबर 5, नासा ने वर्ल्ड के लार्जेस्ट और most powerful space telescope James Webb space telescope को लॉन्च किया है। इसे नासा ने यूरोपियन स्पेस एजेंसी और कैनेडियन स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर बनाया है। नासा यानी National Aeronautics and Space Administration की बात करें तो इसका फॉर्मेशन 1958 में हुआ था। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और बिल नेल्सन इसके हेड हैं। नंबर 6, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक को महाराष्ट्र का बैंकिंग पार्टनर बनाया है। एग्रीमेंट के मुताबिक अब बैंक महाराष्ट्र के एम्प्लॉयज़ को सैलरीज और अलाउंसेस डिस्ट्रीब्यूट करेगा। महाराष्ट्र की बात करें तो कैपिटल है मुंबई, सीएम उद्धव ठाकरे और गवर्नर है Bhagat Singh Koshyari. Number 7, Confederation of Indian Industries ने इंडस्ट्रियल इनोवेशन अवार्ड्स में आईआईटी रुड़की को most innovative research institution award से सम्मानित किया है। आईआईटी रुड़की ने ये अवार्ड कंटिन्यूसली दूसरे साल जीता है। कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री की बात करें तो इसका फॉर्मेशन 1895 में हुआ था, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और टीवी नरेंद्रन इसके हेड हैं। Number 8, Union Minister of Home Affairs और minister of cooperation Amit Shah ने गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 को रिलीज़ किया है। इसमें स्टेट्स में गुजरात ने टॉप किया है और यूनियन टेरिटरीज में दिल्ली ने टॉप किया है। नंबर 9, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने तमिल थाई वास्तु को स्टेट एंथम अनाउंस किया है। इसे किसी भी एजुकेशनल, गवर्नमेंट, यूनिवर्सिटी या अदर्स के किसी भी फंक्शन से पहले गाया जाएगा। तमिलनाडु की बात करें तो कैपिटल है चेन्नई, सीएम एमके स्टालिन और गवर्नर है RN Ravi. Number 10, ऑथर रवि शांतनु गुप्ता ने अपनी नई book the monk who transformed UP को लॉन्च किया है। ये बुक उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ पर बेस्ड है। इसे गरुड़ प्रकाशन ने पब्लिश किया है। अब बात करते हैं 28 दिसंबर 2021 के top 10 current affairs of the day की। Number 1, Oil India Limited Assam के जोरहट में 100 किलोवाट का green hydrogen power plant setup करेगा। ऑयल इंडिया लिमिटेड इंडिया का second largest state owned oil explorer है। आसाम की बात करें तो कैपिटल है दिसपुर, सीएम हिमंत विश्व शर्मा और गवर्नर है जगदीश मुखी। नंबर 2, नीति आयोग ने the healthy states progressive India report के 4th addition को रिलीज़ किया है। इसमें लार्जर स्टेट्स में केरला ने टॉप किया है, स्मॉलर स्टेट्स में मिजोरम ने टॉप किया है और यूनियन टेरिटरीज में Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu ने टॉप किया है। नीति आयोग यानी national institution for transforming India की बात करें तो इसका फॉर्मेशन 2015 में हुआ था। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, पीएम चेयरमैन होते हैं और अमिताभ कांत सीईओ हैं। नंबर 3, हॉकी चंडीगढ़ को हराकर हॉकी उत्तर प्रदेश ने 11th junior national men's championship को जीत लिया है। Hockey association of Odisha third rank पर रहा। नंबर 4, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने रघुवेंद्र कुमार सिंह को स्टेट पब्लिक रिलेशंस डिपार्टमेंट का नया principal secretary and commissioner appoint किया है। ये शिव शेखर शुक्ला को रिप्लेस करेंगे। मध्य प्रदेश की बात करें तो कैपिटल है भोपाल, सीएम शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर है MC Patel. Number 5, Indian origin doctor Imtiaz Sooliman को South African of the year award से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर इम्तियाज सुलीमन फिलैंथ्रोपिस्ट और एक disaster relief group Gift of the Givers के फाउंडर हैं। साउथ अफ्रीका की बात करें तो कैपिटल है केप टाउन, प्रेटोरिया और ब्लोमफॉन्टेन। प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा और करेंसी रैंड चलती है यहाँ। नंबर 6, सूरत के इंडस्ट्रियलिस्ट वीरल देसाई को global environment and climate action award से सम्मानित किया गया है। इन्हें ग्रीन मैन ऑफ गुजरात भी कहा जाता है। इनके अलावा डिफरेंट कंट्रीज से 11 और लोगों को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नंबर 7, तमिलनाडु को हराकर हिमाचल प्रदेश ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 को जीत लिया है। ये हिमाचल प्रदेश का फर्स्ट एवर डोमेस्टिक टाइटल है। हिमाचल प्रदेश की बात करें तो कैपिटल है Shimla, winter capital Dharamshala, CM Jairam Thakur और गवर्नर है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। नंबर 8, गुजरात गवर्नमेंट ने रिवर्स को ऑनर करने के लिए नदी उत्सव को लॉन्च किया है। इसमें नर्मदा, ताप्ती और साबरमती रिवर को ऑनर किया जाएगा। गुजरात की बात करें तो कैपिटल है गांधीनगर, सीएम भूपेंद्र पटेल और गवर्नर है Acharya Devvrat. Number 9, defence minister Rajnath Singh ने defence technology and test centre और ब्रह्मोस मैन्युफैक्चरिंग सेंटर का फाउंडेशन स्टोन रखा है। इन्हें उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इस्टेब्लिश किया जाएगा। उत्तर प्रदेश की बात करें तो कैपिटल है लखनऊ, सीएम योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। नंबर 10, 25 दिसंबर को पंडित मदन मोहन मालवीय जी की 160th birth anniversary को ऑब्जर्व किया गया। इनका जन्म इसी दिन ईयर 1861 में इलाहाबाद में हुआ था। इन्होंने ईयर 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का फॉर्मेशन किया था और इन्हें ईयर 2014 में पोस्टह्यूमसली भारत रत्न से सम्मानित किया गया था।
आज का क्वेश्चन ऑफ the day है कि हाल ही में इनमें से किस स्टेट ने स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए खेल नर्सरी स्कीम 2022-23 को लॉन्च किया है? और आपके ऑप्शंस हैं पंजाब, हरियाणा, कर्नाटक या तेलंगाना। आंसर कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये थे आज के top 10 current affairs of the day. Video अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और Daily ऐसे ही top 10 current affairs of the day देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching and have a nice day.